हलो दोस्तों आप दीखने हम वर्ली इंफो ने विच अजपर जाने वाले यात्रियों के लिए सौधी हुकोमत ने किया बड़ा एलान अगर आपके जानने वाले इस बार जा रहे हैं तो इस वीडियो को जरूर देखें दोस्तों, अब हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं, तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सबेल आइकन को जरूर दबाईए ताकि मेरा हर पहला वीडियो सबसे पहले आप तक पहुचे और मैं आपको पताती हूँ आगे की पूरी खबर हज के टाइम में लाखों मुसल्मान मक्का पहुचते हैं और हज करते हैं हज इसलाम में फर्ज है जिस तरह से नमाज, रोजा, जकात पर फर्ज है इसी तरह से मुसल्मानों के लिए हज भी जरूरी कर दिया क्या है लेकिन हज में यह छूट होती है कि गरीब मुसल्मानों पर हज करना फर्ज नहीं है बलकि सिर्फ उनी मुसल्मानों पर हज करना फर्ज है जो आने जाने की ताकत रखते हूं इस हज का वक्त करीब है और भारत से दो दीन के बाद उरान सुरू हो जाएगी एसे में सौधी सरकार ने हज के टाइम में एक बड़ा एलान किया है सौधी सरकार ने कहा है कि जो बिदेशी सौधी में रहते हैं सिस्टम अजीर का इस्तेमाल करके काम कर सकते हैं सौधी सरकार के स्रम और समाजिक विकास मंत्राला एलान किया गया है कि जिनकी उम्र 15 साल से ज़्यादा है उनके लिए यह बेहतरिन मौका है वो अपना पंजिकरन करके काम कर सकते हैं इस एलान से माना जा रहा है कि बड़ी तदात में लोगों को नौकरी मिलेगी खास तोर पर जो लोग बिरुजगार हैं उनके लिए यह सुनहड़ा मौका है आपको बता दे कि अजीर एक ओनलाइन सिस्टम है जिसके जड़िये एम्प्लोईर और एम्प्लोई राबता कर पाते हैं इस सिस्टम के तहित काम करने वाले को अपना रिजूम ओनलाइन डालना होता है उसकी बात उन्हीं नौकरी मिल जाती है अब सौधी सरकार ने विरुजगार के लिए यह बड़ा फैसला किया है इससे उमीद की जाड़ ही है कि हाजारों लोगों को फायदा मिलेगा ऐसे लोगों के लिए यह अच्छा मौका है जो हज के टाइम में मक्का में काम करना चाहते हैं आपको बदा दे की हज के टाइम म मक्का में काफी लोग जमा होती हैं इनकी संख्या लाखों में होती है इसे में वहाँ पर काम बढ़ जाता है इसी को ध्यान में रखती हुए सौधी सरकार ने यह बड़ा फैसला लिया है दोस्तों आपको उमीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा दोस्तों फिलहाल वीडियो में इतना ही देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद अगर दोस्तों आप वीडियो को लाइक और शेर नहीं किये है तो कर दीजे बागी दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए रोजाना हम आपके लिए एसे वीडियो लाती रहती हूं फिल्हाल के लिए इतना ही ठाइंक्यू